Hello friends, welcome to only IAS. स्वागत है आपका हमारे नए लेक्चर में। आज हम बात करेंगे एग्रीकल्चर के बारे में और हमारा फोकस होगा कैश क्रॉप्स और उनके पैटर्न्स के ऊपर। आज हम कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखेंगे, समझेंगे क्रॉप पैटर्न्स को और करेंगे इस टॉपिक का रिवीजन। इस सीरीज में हमारा ये तीसरा लेक्चर है। तो आज का हमारा जो प्रमुख टॉपिक है वो सिर्फ मेजर कैश क्रॉप्स के ऊपर है। तो चलिए कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखते हैं। एक क्वेश्चन है जिसमें दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं। पहली स्टेटमेंट कह रही है, क्या कॉटन का प्लांट या कपास की खेती की शुरुआत भारत से हुई थी, मतलब क्या ये इसका ओरिजिनल होम है। दूसरा स्टेटमेंट क्या रहा है, क्या भारत पहला देश था जिसने हाई ब्रीड कॉटन वैरायटी को डेवलप किया था जिसकी वजह से इसका प्रोडक्शन बढ़ गया था। अब इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। नॉर्मली बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, दोनों स्टेटमेंट सही है और इसका आंसर होगा सी, बोथ वन एंड टू। अगर आपने हिस्ट्री में, एंशिएंट हिस्ट्री में हड़प्पा और आईवीसी के पहले का एरिया ढंग से कवर किया है तो मेहरगढ़ आपको याद होगा, मेहरगढ़ में इसके अवशेष मिलते हैं। और जो दूसरी पॉइंट है ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया का जो प्रोडक्शन था कॉटन का वो बढ़ नहीं रहा था, कपास की की यील्ड उतनी ज़्यादा नहीं थी, तो उस उपज को बढ़ाने के लिए इंडियन हाइब्रिड कॉटन की वैरायटी इस्तेमाल की और इंडिया का प्रोडक्शन काफ़ी ज़्यादा बढ़ा था उसके बाद। एक और क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि जो फूड ग्रेन्स हैं, अनाज है, इसके प्रोडक्शन में इंडिया के इन चार अनाजों में प्रोडक्शन डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना है। तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में हमें पता है कि सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन आमतौर पर इंडिया में राइस का होता है, फिर वीट का होता है। उसके बाद आपको हो सकता है कंफ्यूजन हो दो ऑप्शंस में कि कोर्स, सेरल्स और पल्सेस दोनों की बात की है, मतलब खुरदरे अनाज और दाल। अब जब दालों की बात की गई तो कई दालें होती हैं और ये खुरदरे अनाज जिसमें आपको मिलेट, रागी, जवार, बाजरा जैसे कई सीरियल्स आते हैं। तो आपको यहाँ पर कंफ्यूजन हो सकता है अगर आपने इस कॉन्सेप्ट को ठीक से नहीं पढ़ा, एक नज़र से नहीं मार रखी कि किसका प्रोडक्शन कितना होता है, तो आपको दिक्कत देगा। तो मैं इसके लिए आपको एक ट्रिक बताता हूँ। हमने जब ये पढ़ा था तो हमने पढ़ा था कोर्स कैरल कहाँ कहाँ पर सेरल्स प्रोड्यूस किए जाते हैं और पल्सेस कहाँ कहाँ प्रोड्यूस किए जाते हैं। अगर आपने एरिया कवर किया है ठीक से तो वहीं से आपको आइडिया लग जाएगा कि पल्सेस का कल्टिवेशन बहुत बड़े एरिया में होता है सीरियल्स के मुकाबले। तो इसलिए ऐसा होगा कि पल्सेस का प्रोडक्शन ज़्यादा होगा और ऑब्वियसली पल्सेस का इस्तेमाल साल भर किया जाता है और पूरे देश में किया जाता है, इसका प्रोडक्शन ज़्यादा होता है। तो इसका सही ऑप्शन फिर क्या होगा, बी, जो कि इसका सही क्रम होगा। तो आज देखते हैं हम कि हाल के समय में हमारा प्रोडक्शन किस हिसाब में कितना रहा है। देखिए टोटल प्रोडक्शन जो एस्टिमेट है वो 292 मिलियन टन्स के हिसाब से है। इसमें राइस नंबर वन है, वीट नंबर टू है, फिर आते हैं पल्सेस जो अराउंड ट्वेंटी सिक्स से लेकर ट्वेंटी थ्री मिलियन टन्स के बीच में है। तो आप देख रहे हैं कितना ज़्यादा गैप है इसमें और सीरियल्स के बीच में, जो खुरदरे अनाज है उनके बीच में। तो आप देख रहे हैं कि आपको ये आइडिया होना चाहिए कि कितना प्रोडक्शन इंडिया में होता है। जैसे एक सौ बीस, एक सौ मिलियन टन से ऊपर क्या क्या हो रहा है, राइस एंड वीट, पल्सेस कितना है तो चौबीस पच्चीस, और मिलेट्स या ये सब आठ दस या नौ के आसपास है। तो एक आपको ब्रॉड आइडिया हो जाएगा, नंबर आपको याद नहीं रहे, एक ट्रेंड आपको पता होना चाहिए। अब जैसे ये तीसरा क्वेश्चन है, इसमें क्रॉप्स दिए हुए हैं और जोग्राफिकल कंडीशंस दी हुई हैं। क्योंकि ये टॉपिक हमने पहले कवर किया हुआ है तो मैं क्वेश्चन आपके लिए छोड़ रहा हूँ कि आप इसको करके बताइए कि इसका सही आंसर क्या है।
ए में कौन सी कंडीशन सही लगेगी, राइस के लिए कौन सी सही है, टी के लिए कौन सी सही है। तो टी हमने कवर नहीं करा इसमें, तो टी में हम आज कवर करेंगे। तो बाकी तीनों आपको पता है, तो काफ़ी होगा इस ऑप्शन का आंसर करने के लिए। मैं एक ट्रिक बताऊंगा आपको कि आपको जब भी कोई क्रॉप का ज्योग्राफिकल कंडीशन पता करना हो, सबसे पहले आप इंडिया का मैप देखिए, इमेजिन करिए कि वो कौन सी क्रॉप है, मेजरली वो खरीफ है या रबी है, कहाँ ग्रो की जाती है, जहाँ ग्रो की जाती है, किस सीजन में ग्रो की जाती है, आपको क्लियरली वहीं से आइडिया लग जाएगा कि उस क्रॉप का कल्टीवेशन कहाँ किया जाता है। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं हमारे टॉपिक की। हमारा पहला टॉपिक है जिसमें हम पहले कवर करेंगे कॉटन यानी कपास। कपास कॉटन जो कि इंडिया की एक हिस्टोरिकली जो भारत से शुरुआत हुई थी इसकी, ऐसा कहा जाता है, और ये एक रेशेदार फसल है, मतलब फाइबर क्रॉप है। एनसीईआरटी में आपने एक ऐसा फिगर देखा होगा, ये फिगर बताता है कि major crop growing area India कौन कौन से हैं और मेजर जूट ग्रोइंग एरिया कौन कौन से हैं। यहाँ जहाँ जूट होता है, यहाँ जहाँ कॉटन होता है। मैंने ये मैप इसलिए लगाया कि ये हिस्टोरिकल, मतलब ये इंडिया का नॉर्मल मैप माना जाता है कि ये एरियाज स्ट्रॉन्ग एरियाज हैं कल्टीवेशन के लिए। ऑफकोर्स नंबर वन गुजरात है, नंबर टू महाराष्ट्र है। पर अभी वर्तमान में अगर हम मैप देखें इंडिया का, जहाँ पे सबसे ज़्यादा क्रॉप का प्रोडक्शन हो रहा है कॉटन का, तो वो आपको इस तरह दिखेगा। अगर हम आज कपास के क्षेत्र को देखते हैं तो ये लगभग पूरे भारत में फैल चुका है, नॉर्थ इंडिया को छोड़कर। इसका क्या कारण हो सकता है? इसका कारण है कि इसकी डिमांड बढ़ी है, इसका प्रोडक्शन बढ़ा है, और अब हमारे पास इरिगेशन की फैसिलिटीज़ बढ़ गई हैं। और नंबर वन पे आज भी गुजरात है, नंबर दो पे महाराष्ट्र है, पर एक ट्रेंड आप देख रहे हैं। तो चलिए अब इसके बारे में डिटेल से पढ़ते हैं। पहली बात, ये फाइबर क्रॉप है, प्रोडक्शन इंडिया में स्टार्ट हुआ। ये एक ट्रॉपिकल क्रॉप है, मतलब ट्रॉपिक्स में ज़्यादा अच्छी ग्रो करती है, ठीक है, ट्रॉपिक्स में ग्रो करेगी और खरीफ क्रॉप के रूप में इस्तेमाल की जाती है। मेरा आपसे सवाल है, अगर खरीफ क्रॉप कोई है तो उसको कौन सा टेम्परेचर उसके लिए होगा, या उसको क्या रेन वाटर की आवश्यकता ज़्यादा होगी या कम होगी? क्योंकि खरीफ है तो ऑब्वियसली पानी उसको थोड़ा चाहिए होगा रबी की अपेक्षा ज़्यादा। तो ये तीन चीज़ें पता है आपको, फाइबर क्रॉप है, खरीफ क्रॉप है, ट्रॉपिकल क्रॉप है, कहाँ कहाँ ग्रो की जाती है। जहाँ जहाँ इसके लिए ब्लैक सॉइल हो वहाँ ये सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस अच्छा प्रोडक्शन देती है। महाराष्ट्र के रीजन में हुआ, तेलंगाना के रीजन में हुआ, डेक्कन का क्षेत्र हुआ, गुजरात हुआ। लेकिन जैसा हमने देखा अब इसका प्रोडक्शन बाकी इंडिया में भी काफ़ी ज़्यादा स्प्रेड कर चुका है। इसका मतलब ये एलुवियल मिट्टी में भी बहुत अच्छा चलेगी, उपजेगी। लेटराइट सॉइल पे भी इसका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है आज के, आज की पहले की तुलना में आज। तो हम देख रहे हैं कि ये लगभग काफ़ी फ्लेक्सिबल क्रॉप है, पूरे इंडिया के रीजन में ग्रो की जा सकती है। अब मेरा आपसे एक क्वेश्चन है कि क्या हम क्रॉप का, इस क्रॉप का इस्तेमाल करके भारत के किसानों की आमदनी बढ़ा सकते हैं? अगर बढ़ा सकते हैं तो कैसे? जैसे ही कॉटन यहाँ गुजरात और मध्य महाराष्ट्र में ज़्यादा उपजता है तो आप देखेंगे टेक्सटाइल फैक्ट्रीज यहाँ होती हैं, जिसमें से प्रोडक्शन होता है, रोज़गार मिलता है, और ये एक लेबर इंटेंसिव क्रॉप है। काफ़ी लोगों को रोज़गार मिलता है, काफ़ी लोगों की आवश्यकता होती है। इंडिया में लेबर सस्ता है, इसलिए इंडिया के लिए काफ़ी सूटेड है ये क्रॉप। हमें किस तरह इसको आगे बढ़ाना चाहिए, इसके ऊपर आपके कुछ पॉइंट होने चाहिए कि अगर इंडियन एग्रीकल्चर से कोई क्वेश्चन आ रहा है तो क्रॉप वाइज कॉटन हुआ या टी हुआ, हर रीजन में जो समस्याएं हैं वो आपके पास होनी चाहिए ताकि आप उसको डाल के कोई आंसर बिल्ड कर पाएँ। अब अगर हम कॉटन कल्टीवेशन जो इंडिया में हुआ है उसकी बात करें तो इंडिया में जो कल्टीवेशन है, पहले हमने नॉर्मल तरीके वैरायटी यूज़ करते थे, नॉर्मल सीड्स बोते थे, उनका आउटपुट होता था, पर हमारी यील्ड बाकी दुनिया से बहुत कम थी। अमेरिका ने बहुत आगे बढ़ गया, ब्रिटेन ने जब से मशीनें बना ली तो वहाँ की मिलों पर कुछ क्रॉप्स कॉटन इंडिया का जाने लग गया, फिर अमेरिकन कॉटन ने पूरा मार्केट कैप्चर कर लिया। तो इंडिया के पास समस्या आएगी हम कैसे बढ़ाएं अपना आउटपुट, क्योंकि हमारा जो कंपटीशन था वो बांग्लादेश और पाकिस्तान से रहता था। तो इंडिया ने शुरुआत की हाइब्रिड वैरायटी ग्रो करने की, और उसके बाद इंडिया ने हाल के समय में बीटी वर्जन भी ग्रो करना स्टार्ट किया और इंडिया का प्रोडक्शन बढ़ता चला गया। तो अब ये तो हुआ इसका नॉर्मल हिस्ट्री और थोड़ा हमने एनालिसिस कर लिया। अब समझते हैं कि इसको क्या टेम्परेचर चाहिए। ये खरीफ क्रॉप है, मतलब इसको थोड़ा गर्म तापमान चाहिए होगा। इसके लिए बेस्ट टेम्परेचर 21 से 32 डिग्री सेल्सियस तक होता है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद अगर इसमें टेम्परेचर ज़्यादा हो जाता है तो इसका फूल फूट जाता है, मतलब उसे ब्लास्ट हो जाता है, जैसे फटने की समस्या रहती है। कम होता है तो आउटपुट घट जाता है। और इसे एक और चीज़ चाहिए, इसे फ्रॉस्ट फ्री दिन चाहिए, मतलब कोई भी आसमान में धुंध नहीं रहनी चाहिए, हल्का मॉइस्ट वेदर चाहिए जब इसका, जब इसके फूल खिल रहे होते हैं कपास के। तो आप समझ रहे हैं कि ये एक खरीफ क्रॉप है, इसको पानी भी चाहिए, टेम्परेचर काफ़ी मिनिमम चाहिए इंडियन कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से, क्योंकि ये ट्रॉपिकल क्रॉप है, फिर भी इसको 21 से 32 डिग्री सेल्सियस का ही तापमान चाहिए होता है, इसलिए आप इसको एक्सट्रीम रीजन्स में ग्रो नहीं कर सकते। और ये खरीफ क्रॉप है, और तो इसको समय कितना लगता है ये भी आपको सोचना चाहिए। इसको समय लगता है 6 से 8 महीने का। तो 6 से 8 महीने अगर इसको आप ग्रो करेंगे तो आप नॉर्मली कह सकते हैं कि क्या किसी को क्रॉप लॉस हो सकती है गेहूं या कॉट-, गेहूं या चावल की। तो उसकी भरपाई के लिए किसान इसके साथ साथ मक्के की फसल करते हैं कॉटन के बीच में, इंटरक्रॉपिंग जो हमने पहले कवर किया था। इंटरक्रॉपिंग में मेज यूज़ किया जाता है कॉटन के साथ, तो ये भी हमने सीखा। अब हम देखते हैं कॉटन की वैरायटी क्या होती है। जो कॉटन का फूल होता है उससे रेशे निकलते हैं, रुई निकलती है, रेशे निकलते हैं। तो तीन तरह के फाइबर होते हैं जो रेशे होते हैं, एक लॉन्ग फाइबर, एक, एक मीडियम फाइबर, एक short fibre. Long staple, short staple और मीडियम स्टेपल। जो लॉन्ग स्टेपल होता है, जो भी स्टेपल 24 से 27 मिलीमीटर तक का होता है वो लॉन्ग स्टेपल होता है। 20 मिलीमीटर से कम वाला स्मॉल शॉर्ट स्टेपल होता है और 20 से 24 के बीच वाला मीडियम स्टेपल होता है। तो इससे क्या फर्क पड़ते हैं? इंडिया में हालांकि लगभग 40% उत्पाद होता है लॉन्ग स्टेपल कॉटन का, पर क्योंकि इंडिया में टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज हैं, इंडिया का बहुत ज़्यादा इंपोर्ट करना पड़ता है अमेरिका से, जबकि इंडिया के पास लगभग 40-45% जो है वो मीडियम स्टेपल प्रोड्यूस होता है जो इंडिया यूज़ कर रहा था, पर फिर भी हाई क्वालिटी कॉटन के लिए इंडिया को अमेरिका या किसी और देश पर डिपेंडेंट रहना पड़ता है। अब सवाल आपका होगा कि वहाँ हाई वैरायटी लॉन्ग स्टेपल क्यों हो रही है? एक तो वहाँ मैकेनाइजेशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है, कैपेबिलिटीज़ ज़्यादा है, और हम अब डेवलप कर रहे हैं बीटी कॉटन के बाद एच टी बी टी कॉटन्स को भी, दूसरी वैरायटीज़ को भी चेक करने का प्रयास किया जा रहा है ताकि आउटपुट बढ़ सके। तो जब भी ये तीन स्टेपल हैं, इसमें सबसे ज़्यादा स्टेपल जो होता है इंडिया प्रोड्यूस कौन सा होता है? मीडियम स्टेपल। और शॉर्ट स्टेपल लगभग 6% एरिया में होता है। शॉर्ट स्टेपल वहाँ होता है जहाँ आमतौर पे ये ग्रो नहीं किया जाता था पहले, मतलब यूपी, आंध्र प्रदेश, राजस्थान वगैरह एरियाज में। जो इसका नॉर्मली जिसका प्रमुख एरिया है वहाँ पे या तो लॉन्ग स्टेपल होता है या मीडियम स्टेपल होता है। इसका प्रमुख एरिया कौन सा है? गुजरात, महाराष्ट्र और तेलंगाना, जहाँ पर आप देखते हैं लॉन्ग और मीडियम ग्रो किया जाता है। जिस मैप में हमने नए एरियाज जो देखे थे ये वाले, यहाँ पर शॉर्ट स्टेपल ज़्यादा ग्रो किया जाता है इस रीजन में, महाराष्ट्र के नीचे का एरिया। अब हम बात करेंगे बीटी कल्टीवेशन में, जो इंडिया में एक बड़ा मुद्दा सामने आया वो है बीटी कॉटन का। बीटी कॉटन में बीटी किस चीज़ को कहते हैं? बीटी एक बैक्टीरिया का नाम है बैक्टीरियम बैसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक है। इसके अंदर से एक टॉक्सिन निकलता है, छोटा सा जहरीला पदार्थ निकलता है जो कि पेस्ट को मार देता है, ठीक है, जो कीटाणुओं को मार देता है। जो पेस्ट कॉटन के सबसे खतरनाक होते हैं उनका नाम होता है बॉलवॉर्म। तो बॉलवॉर्म पेस्ट को मारने के लिए इस बीटी कॉटन का इस्तेमाल किया जाता है। अब बीटी कॉटन आप बनाएंगे कैसे? बीटी कॉटन के लिए आप एक जेनेटिक मॉडिफिकेशन करते हैं बीटी के कॉटन के सीड्स में, जिससे एक नया प्रकार का जेनेटिक वैरायटी निकलता है जिसे आप कहते हैं बीटी कॉटन। बीटी कॉटन के अंदरूनी अंदर ही ऐसी शक्ति होती है कि वो ऐसे विषाणु निकालता है जिससे कि कुछ कीड़े मर जाएं, जो कि इसके लिए हानिकारक होते हैं, जैसे कि बॉलवॉर्म्स। अब खास बात यह है कि बीटी कॉटन के साथ समस्याएं क्या है। जब भी कोई चीज़ जेनेटिकली मॉडिफाइड होती है तो ऐसा कहा जाता है कि उस चीज़ के जेनेटिक स्ट्रक्चर में कुछ बदलाव किए जाते हैं। अक्सर ऐसा माना जाता है कि जब भी किसी किसी जीव के साथ या किसी किसी भी वस्तु की जेनेटिक मटेरियल में आप जब बदलाव करेंगे तो भविष्य में जाके क्या बदलाव और म्यूटेशन होगा उसके सेल्स में या उसके जीन में, आपको पता नहीं है। जेनेटिक म्यूटेशन मतलब हमारे सबका एक जीन होता है, जीन पूल होता है जो नेचुरल होता है। जब इसमें थोड़ी बहुत म्यूटेशन हो जाती है तो कभी कभी हमें कोई बीमारियां हो जाती है, जैसे कैंसर एक जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से होती है। इसी प्रकार से कहा जा रहा है कि आपने खुद से कुछ एक म्यूटेट करा के आपने ये कैसा बनाया कॉटन, लेकिन आगे जाके हो सकता है कि जो बैक्टीरिया है उसको उसके पास इसके लिए प्रतिरोधक क्षमता बन जाए, वो इम्यून हो जाए इस सीड से। और जैसे ही आपकी बीटी कॉटन है तो इसके सीड्स सीड्स जो होते हैं वो इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो आपको हर बार बाजार से खरीद के लाना पड़ेगा। तो मोसेंटो अमेरिका की कंपनी है जिसने इसे बनाया था सबसे पहले। तो कहा जाता है मोसेंटो जैसी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो प्राइवेटाइज करके सीड्स पर मोनोपोली बना लेगी कि आपको अगर बीज चाहिए तो हमसे लो, बीज मिलेंगे महंगे। तो इंडिया की जो या दुनिया भर के किसानों की जो एक नेचुरल ऑर्डर था कि खुद से बीज बना के खुद के बीज लगाते थे, वो टूट गया है, पर प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। इसलिए इंडिया में काफ़ी मात्रा में बीटी कॉटन 2002 के बाद बढ़ गया। फील्ड ट्रायल में सक्सेसफुल हुआ, पर समस्या क्या है, क्या पता आगे रेसिस्टेंस हो जाए। इसका एग्जाम्पल चाइना में देखने को मिला, जहां पर पेस्ट ने इसके खिलाफ रेसिस्टेंस क्रिएट कर लिया है, ठीक है। अब बीटी कॉटन जो इंडिया में अलाउड थी वो इकलौती जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है जिसके जीन में कोई ऐसी क्रॉप जिसके जीन को मॉडिफाई किया गया है। अब डिमांड बहुत ज़्यादा हो रही है मस्टर्ड को लेके, यानी सरसों, ब्रिंजल यानी बैंगन को लेके, कि आप इनका जेनेटिकली मॉडिफाइड आप क्रॉप लगाने दें ताकि किसानों का आउटपुट बढ़े। इसके लिए दुहाई दी जाती है कि पॉपुलेशन बढ़ रही है, डिमांड बढ़ रही है, हमारे पास ज़मीनें कम पड़ रही हैं, लोग घर बसा रहे हैं, तो हमें कम पड़ जाएगी ज़मीनें, इसलिए इसलिए जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स ग्रो करके आउटपुट बहुत ज़्यादा गेन किया जा सकता है। तो जो हमारा जो नॉर्मली बीटी कॉटन है इसके विषय में ये बात है कि अभी तक तो सफ, सफल सफल रहा है, पर आगे क्या होगा इसके बारे में नहीं पता। इसमें होता क्या है, इसमें दो जीन जो है cry one A B, cry one cry two B C के जीन इंसर्ट किए जाते हैं कॉटन सीड्स में। ये दो बैक्टीरिया के जीन्स हैं जिनको आप डालते हैं कॉटन के सीड्स में। इससे कॉटन के सीड्स रेसिस्टेंस हो जाते हैं, रेसिस्टेंट हो जाते हैं किससे, बॉलवर्म से, मतलब कीटाणुओं से। दो जीन जो बैक्टीरिया का हमने डाल दिया उसके अंदर, जिससे वो हो गया इम्यून। पर अब जो नया कॉटन आ रहा है वो है H T B T cotton, मतलब ये हर्बिसाइड रेसिस्टेंट भी है।
मतलब खरपतवार रेसिस्टेंट भी है ये। इसमें C four E P S P S नामक आप नया बैक्टीरियम का जीन ऐड कर रहे हैं। ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है कौन सा जीन है, पर आपको पता होना चाहिए कि क्या कहानी है, ताकि अगर आप कभी आंसर लिख पाएँ तो सही तरीके से लिख पाए मेंस में कि जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स है। साइंस एंड टेक के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, तो आप इसको जरूर कवर करें। जेनेटिक मॉडिफिकेशन क्या होता है, H T B T crops क्या होती है, बी टी क्रॉप्स क्या होती है। पर इन कॉटन के हिसाब से फार्मर्स का का कहना है कि हमें एच टी बी टी लगाने दिया जाए ताकि जो हमारे हर्बिसाइड में जो खर्च है वो बच पाए। इसके लिए एक ऑर्गेनाइजेशन है जो बहुत तेजी से आगे आई थी, चाहे वो बीटी कॉटन हो या H T B T cotton हो, आपको उस किसान संगठन का नाम बताना है जिसमें अग्रणी रही एक्टिविज्म में, जिसका एग्जाम्पल आप कई जगह यूज कर सकते हैं। अब हमने ये कवर किया तो मैं आपसे कुछ पॉइंट पूछूंगा जो आपको, जिस पे आप सोच सकते हैं इन पॉइंट्स के बारे में कि क्यों बीटी डिमांड इंडिया में बढ़ रही है, इसके फायदे क्या हैं, नुकसान क्या है, किन क्रॉप्स में इनकी डिमांड है, किन क्रॉप्स में इनके नुकसान है, क्या दुनिया में कहीं और जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप इस्तेमाल होती है। आप मुझे बताइए D M H one eleven क्या है, काफ़ी न्यूज़ में रहा था डी एम एच इलेवन। आपको मुझे बताना है हाइब्रिड और नॉर्मल वैरायटी में क्या फ़र्क होता है। ये तीन चीज़ें हैं जो आप सोचिए और अगर आपको नहीं पता इनके बारे में जानिए। तो हम अगले क्रॉप पे आते हैं। दूसरी भी फाइबर क्रॉप है, मतलब रेशेदार क्रॉप, वो है जूट, जिसे आप यहाँ देख सकते हैं। ये जूट, जूट फाइबर्स नॉर्मली दो चीज़ों से बनते हैं, सेल्यूलोज और लिग्निन, मतलब ये सेल्यूलोज है और इसे गोल्डन फाइबर कहते हैं क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा पहले के समय में काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था कई चीज़ों में, चाहे रस्सी हो, चाहे चारपाई हो, चाहे रग्स हो या बोरियां हो, हर जगह इस्तेमाल किया जाता था। काफ़ी ज़्यादा वैल्यू होती थी किसानों के लिए इसकी, हाई कैश देता था लोगों को ये शॉर्ट टर्म में, और काफ़ी ज़्यादा लेबर इंटेंसिव है, काफ़ी लोगों को रोज़गार मिलता था। कई village economies specifically Bengal, Bangladesh के रीजन में और बिहार के रीजन में कई एरियाज इस पर डिपेंडेंट काफ़ी ज़्यादा थे। और ये इंडिया की second most important fibre crop कहा जाता है आफ्टर कॉटन। ये एक रेन फेड क्रॉप है, मतलब काफ़ी ज़्यादा इसको पानी की ज़रूरत होती है। तो आइए समझते हैं इसे कंडीशन कैसे चाहिए ग्रो करने के लिए। अब देखिए पहले ये क्रॉप होती कैसे समझते हैं। आपने ऐसे बीज बोए कॉटन के, कॉटन की फसलें पानी में, खड़े पानी में भी ये बड़ी हो जाती है, ठीक है। अब देख रहे हैं ये किसान यहाँ इन पेड़ों को काट रहा है, ये कॉटन के पौधे हैं। होता क्या है, इन कॉटन, ये जो सॉरी कॉटन कह रहा हूँ मैं, ये जूट जो है, इन जूट के फसलों को काटा जाता है। जूट में जो ये तना होता है, ये तना भी इस्तेमाल में आ जाता है। ये तना, इस तने के ऊपर जो रेशे होते हैं इनसे रस्सी बनाई जाती है, ठीक है। और जो तना है, जो उसका अवशेष होता है, वो जलाने के काम आता है घरों में या घरों के मरम्मत में काम आता है, कच्चों घरों में। और इसके पत्तों को लोग खाते हैं या फिर इसके पत्तों को कुछ मवेशी भी खाते हैं। तो ये क्रॉप पूरी तरह से फ़ायदेमंद होती है और क्योंकि खड़े पानी में भी हो जाती है, तो जब बारिश का समय होता है मानसून का, और जब खेतों में पानी अगर भर भी जाए तो भी इस क्रॉप को कोई नुकसान नहीं होता। इसे कौन सी मिट्टी चाहिए, तो इसे हाईली फर्टाइल मिट्टी चाहिए होती है, काफ़ी ज़्यादा पानी चाहिए होता है। तो जहाँ पर पानी ज़्यादा है, स्पेसिफिकली जहाँ बाढ़ ज़्यादा ज़्यादा आती है, जैसे बंगाल, बिहार या फिर बांग्लादेश जैसे रीजन में काफ़ी ज़्यादा ग्रो किया जाता है। इसे फरवरी में ग्रो करते हैं और, और अक्टूबर के आसपास इसे काट लेते हैं। और ख़ास बात यह है कि तब इसे निकाला जाता है जब उसके जो फूल है उसमें बीज होने से पहले इस फसल को काट लिया जाता है। अब देखिए तीन फिगर्स में समझते हैं कि होता कैसे है। ऐसे फसल खड़ी है, इसे काट के कुछ लोग लाए, इसे पानी में डुबा के सड़ाते हैं ताकि इसकी जो तने के ऊपर की कवर है इसको निकाल कर ऐसे सुखाया जा सके। जब ये सूख के तैयार होती है फिर उससे ऐसे रस्सियाँ बनती हैं जिनके आप पॉली बैग्स भी देखते हैं और कई चीज़ें आपको बाजार में देखने को मिली होंगी। ये ऐसे बनता है जूट। तो जूट की प्रोसेसिंग में बहुत ज़्यादा लोग चाहिए होते हैं, कोई इन्हें काटेगा, कोई इन्हें पानी में डाल के सुखाएगा, भिगाएगा, फिर उनसे इनके तने की वो जो खाल है वो निकाल कर इस तरह लटकाई जाएगी और धूप में सुखाई जाएगी, फिर उनको रेशे से रस्सियाँ बनाई जाएगी। तो काफ़ी समय लगता है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा फाइबर है, काफ़ी सस्ती कीमत पे होता है, काफ़ी कम इन्वेस्टमेंट है। ये क-, ये क्रॉप बहुत रेयरली फेल होती है, तो इसलिए बहुत ही अच्छा माना जाता है किसानों के लिए। इसकी इसलिए काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन होता था, पर हाल के समय में इसकी डिमांड मार्केट में घट गई है। जब से पॉलीथीन आई तो जूट का डिमांड बहुत घट गया, चाहे वो हर एरिया में। तो इंडिया जो है वो दुनिया में 56% जूट प्रोडक्शन, प्रोडक्शन करता है, दो नंबर में बांग्लादेश, और ये आमतौर पे दो ही देश हैं जो ऑलमोस्ट दुनिया का 70-75% प्रोडक्शन करते हैं। इंडिया में ऑफकोर्स बंगाल, बिहार और असम जो मेन रीजन है जहाँ ये क्रॉप ग्रो किया जाता है। ये अल्टरनेट है प्लास्टिक्स का, काफ़ी ज़्यादा क्रॉप प्रोडक्शन में फ़ायदा पहुंचाता है। अब एक चीज़ इंपॉर्टेंट है जूट के बारे में, आपको पता होना चाहिए कि जूट का इस्तेमाल किस तरह प्लास्टिक के आप अल्टरनेट की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। जूट प्रोड्यूसिंग एरियाज़ को कैसे ग्रो किया जा सकता है, जो इकॉनमीज जूट प्रोड्यूसिंग एरियाज़ की घट गई है उनकी ग्रोथ के लिए हम क्या कर सकते हैं। ऐसे पॉइंट्स आपके पास होने चाहिए ताकि वही जब भी कैश क्रॉप्स या एग्रीकल्चर सेक्टर की ग्रोथ की बात आए तो आप वहाँ पॉइंट दे पाएँ। तो हमने कॉपर पढ़ा, हमने जूट पढ़ा, अब हम तीसरी बहुत ही महत्वपूर्ण क्रॉप जो शुगर केन है उसके बारे में आएंगे। शुगर केन मतलब गन्ने की फसल। गन्ना सबसे ज़्यादा वैल्यू देता है प्रोडक्शन में, जिस एरिया में आप गन्ने लगाते हैं वहाँ काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन होता है और सबसे महत्वपूर्ण कमर्शियल क्रॉप है इंडियन फार्मर्स के लिए। इंटरक्रॉपिंग में इसके साथ भी क्रॉप्स बोई जाती हैं जो अलग फ़ायदा पहुँचाती हैं। जब भी किसानों को मौका मिलता है तो हमेशा गन्ना उपजाना पसंद करते हैं, क्योंकि गन्ने से न सिर्फ चीनी निकलता है बल्कि गुड़ निकलता है, और जो इसका मोलेसेस है जिसे शीरा कहते हैं उसका इस्तेमाल अब पेट्रोल के लिए भी होने लग गया, फ्यूल के लिए सॉरी, और कई जगह और उसका इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है। तो काफ़ी अच्छी फसल मानी जाती है ये किसानों के लिए। इसके बायो प्रोडक्ट तीन होते हैं, मोलेसेस जिसे शीरा कहते हैं, प्रेसमड और बेगेस, तीनों का इस्तेमाल अलग अलग एरियाज में किया जाता है। खाद के लिए प्रेसमड का इस्तेमाल किया जाता है, प्रेसमड मतलब इसे मैला कहते हैं इसका, मोलेसेस मतलब शीरा, और बेसिस जो इसके साथ इसकी खाल निकलती है। तीनों का इस्तेमाल ईंधन, शुगर, गुड़ तीनों के लिए किया जाता है। और इसके जूस से चीनी निकलता है, हमें पता ही है, कई लोगों ने इसके नॉर्मली भी इसका इस्तेमाल होता है, फल के रूप में लोग इसे खाते भी हैं, और ऑफकोर्स का जूस भी काफ़ी पॉपुलर है इंडिया में। तो जो मोलेसेस है इससे शराब बनती है, मतलब जो इसका शीरा होता है उसको शराब में भी यूज़ किया जाता है। बेगेसिस से पेपर, पेपर बनता है जिसकी खाल होती है उससे। प्रेसमड से आप ज़मीन में कंपोस्ट डाल सकते हैं। तो ओवरऑल बहुत ही सही क्रॉप है ये किसान के लिए, आपने किसान एक ही क्रॉप से बहुत कुछ कर सकते हैं। अब देखते हैं ग्रो कैसे करती है। शुगर केन ग्रो करने के लिए टेम्परेचर आपको चाहिए होता है 21 से 27 डिग्री सेल्सियस तक।
मतलब जो टेम्परेचर है वो ज़्यादा हॉट भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा कम भी नहीं होना चाहिए। तो नॉर्थ इंडिया से ज़्यादा इसके लिए सफिशिएंट और सही एरिया है साउथ इंडिया। लेकिन ये ग्रो कहाँ होता है? उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में, जबकि इसे ग्रो कहाँ करना चाहिए? तमिलनाडु, तमिलनाडु जैसे रीजन में जहाँ ये ज़्यादा आउटपुट देता है, ठीक है। और इसे थोड़ा बहुत क्लियर वेदर भी चाहिए, कम रेनफॉल चाहिए, जबकि अब नॉर्थ इंडिया में ज़्यादा रेनफॉल होती है। और इसका टेम्परेचर अब बीस डिग्री जो होता है वो इससे जूस मिलने में इसको फ़ायदा मिलती है, जिसमें जो इस जिस जूस से आप बाद में चीनी बनाते हैं। शॉर्ट ड्राई विंटर सीजन में इसे ग्रो किया जाता है। तो ये हो गई आपकी नॉर्मली जो अंडरस्टैंडिंग है शुगर केन की। एक बार मैं फिर से आपको नॉर्मली बताता हूँ ब्रॉडली शुगर केन। आप जैसे देखें शुगर केन, शुगर को क्या चाहिए? टेम्परेचर इक्कीस से सत्ताईस degree, rainfall seventy five to one fifty degree centimetre, न कम बारिश न कम धूप, न ज़्यादा बारिश न ज़्यादा धूप, इसको मीडियम टेम्परेचर चाहिए। और इसका बेस्ट आउटपुट किस रीजन से मिलता है? साउथ इंडिया से। लेकिन लीडिंग कहाँ होती है इसकी ग्रोथ? यूपी और महाराष्ट्र में। हम अक्सर न्यूज़ में सुनते हैं कि जो मिल ऑनर्स हैं उन्होंने पैसे नहीं दिए किसानों को, या सरकार ने मिल ऑनर्स को पैसे नहीं दिए क्योंकि मिल से चीनी बनती है और चीनी के दाम बढ़ते घटते रहते हैं, तो भारत की अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा रोल पैदा करता है ये। तो हमें समझना चाहिए कि समस्याएं क्या हैं। समस्या ये है कि इस फसल को बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होता है और इसके लिए बहुत ज़्यादा इरिगेशन लगता है। इरिगेशन की वजह से लोगों को बहुत ज़्यादा पानी डालना पड़ता है, काफ़ी लेबर कॉस्ट होता है, तो इनपुट काफ़ी हाई होते हैं और चीनी के दाम मार्केट में क्रैश करते रहते हैं या ऊपर जाते रहते हैं। किसानों को उनका उचित दाम नहीं मिलता, मिल ओनर सही टाइम पे पैसे पे नहीं करते, तो किसान फंस जाते हैं इस जाल में। और सबसे बड़ी समस्या इंडिया में रही है कि इंडिया का जो चीनी का प्रोडक्शन है वो उतना अच्छा नहीं जितना हो सकता है, क्योंकि इंडिया के जिस रीजन में चीनी ग्रो किया जाता है वो है यूपी, महाराष्ट्र, एमपी का रीजन, जबकि इन्हें ग्रो ज़्यादा करना चाहिए साउथ इंडिया में जहाँ पे आउटपुट ज़्यादा बेहतर होता है। तो ये थी हमारी बेसिक अंडरस्टैंडिंग शुगर कोन को, शुगर केन यानी गन्ने को लेकर। गन्ने को लेकर हम जो करते हैं उनमें फर्टिलाइजेशन बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, इसमें एक समस्या होती है। इंडिया का मेथड जो है बहुत पुराना है, इससे हमारी कल्टिवेशन घट जाती है, जबकि ब्राज़ील और बाकी जैसे एरियाज में काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। साउथ इंडिया में रटूनिंग की भी बात चल रही है, जिससे इसे ग्रो किया जाता है कोयम्बटूर में, जिससे इसका प्रोडक्शन बढ़ता है। तो हमें ज़रूरत है शुगर केन प्रोडक्शन को इस तरह बढ़ाया जाए। अब देखिए major sugar cane producing areas जो हम देख रहे हैं वो यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ आप देख रहे हैं, ये सारे मेजर शुगर केन, जबकि हमें यहाँ पे फोकस करना चाहिए, बल्कि हमारा फोकस किसानों का यहाँ रहता है। तो हमें इसको यहाँ से यहाँ मूव कराना है जहाँ पे आउटपुट ज़्यादा हो सके। तो ये था हमारा बेसिक अंडरस्टैंडिंग शुगर केन को लेके। अब किस कितने वॉल्यूम में हो रही है या जो वैरायटी है उसकी रेट क्या है, उतना हमें जानना नहीं है। मैंने एक बेसिक ऐसी मैप लगा दिया, अगर आपको समझना हो तो आप रेट देख सकते हैं यहाँ पर क्या चल रहा है। अब आगे बढ़ते हैं अगली क्रॉप की तरफ जो है टोबैको। टोबैको का इस्तेमाल किया जाता है स्मोकिंग के लिए, धूम्रपान के लिए और इंसेक्टिसाइड्स के लिए, मतलब कीटाणुओं को मारने के लिए। मैं आपको पहले ही बता दूं, tobacco is injurious to health.
सिगरेट, तंबाकू जो भी ऐसी चीज़ें हैं हमें नहीं करनी चाहिए, लेकिन इसकी क्रॉप महत्वपूर्ण है क्योंकि कई किसानों को रोज़गार देती हैं। एक एस्टिमेट के हिसाब से 30 मिलियन किसान इसकी खेती करते हैं। इसका इस्तेमाल, इसकी जो ग्रोथ है मोस्टली वो ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल एरियाज़ में होती है, तो इसको धूप चाहिए होती है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। इसको कितना टेम्परेचर चाहिए? 16 डिग्री से 35 डिग्री सेल्सियस तक, ठीक है। और ये इंडिया के बहुत कम एरिया में होती है, मतलब 0.3% एरेबल लैंड जो है उसी पर इसकी क्रॉपिंग होती है, पर फिर भी आउटपुट काफ़ी अच्छा खासा हो जाता है कंपैरेटिवली, तो इसलिए किसान इसकी ओर जाना चाहते हैं। और क्योंकि इंडिया का मार्केट बहुत बड़ा है, काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल लोग करते हैं धूम्रपान में या सीधा तंबाकू भी खाते हैं, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है इसका, तो इसलिए इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा है। इसको रेनफॉल चाहिए होती है लगभग 100 सेंटीमीटर की। तो आप गौर कीजिए, मैंने आपको तीन चीज़ें बताई कि टेम्परेचर 16 से 35, रेनफॉल अराउंड 100 सेंटीमीटर, तो ये राजस्थान में तो ग्रो करेगा नहीं, गुजरात में तो ग्रो करेगा नहीं, ठीक है। तो ये कहाँ ग्रो करेगा? ये ग्रो करेगा मध्य प्रदेश के रीजन में, आंध्र प्रदेश के रीजन में, जो इसके लिए सबसे अच्छा है, उत्तर प्रदेश के रीजन में भी। तो ये बेसिक आइडिया है, मैं कहना ये बताना चाह रहा था आपको कि आप तीन चीज़ें देखिए, क्या टेम्परेचर चाहिए, कितनी रेनफॉल चाहिए, उससे आप कंपेयर करिए तो आपको जो आप अगर एक क्वालिफाइड गैस भी लगाएंगे तो अक्सर सही लगती है। अब देखिए टोबैको दो तरह की होती है जो इंडिया में ग्रो की जाती है, Nicotiana rustica, Nicotiana tabacum. Tabacum tropical के लिए बेस्ट होती है और जो इंडिया में ग्रो की जाती है गुड क्वालिटी। इंडिया का 90% जो प्रोडक्शन है वो किसका है? निकोटिना टोबैकम का। और निकोटिना रस्टिका को ठंडा तापमान चाहिए होता है, इसलिए इसका प्रोडक्शन इंडिया में बहुत कम होता है। ये नॉर्थ ईस्ट में अक्सर की जाती है और इसके पत्ते अक्सर छोटे होते हैं। तो इंडिया दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है इसका, लेकिन इंडिया ज़्यादा एक्सपोर्ट नहीं कर पाता क्योंकि इंडिया की खपत खुद ही बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और इंडिया में लीडिंग प्रोड्यूसर कौन है इसका? तो आंध्र प्रदेश। और सबसे ज़्यादा यील्ड कहाँ होती है? उत्तर प्रदेश में। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जहाँ पर हम देख सकते हैं कि किस तरह इम्बैलेंस है एग्रीकल्चर का, कहाँ होना चाहिए और कहाँ हो रही है, क्योंकि डिमांड बहुत ज़्यादा है तो इंडिया का प्रोडक्ट एक्सपोर्ट सिर्फ 20% तक होता है। अब हम एक और आज क्रॉप देखेंगे जो है टी। टी जो काफ़ी ज़्यादा पी जाती है भारत में, और टी के बारे में कहा जाता है कि टी की शुरुआत चाइना से हुई थी और टी के जो मेन प्रोड्यूसिंग एरियाज हैं वो इस तरह है, जो हरे रीजन्स आपको दिख रहे हैं वहाँ पे टी ग्रो की जाती है। और सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण एरिया का टी ग्रोइंग का ये है जो ईस्ट एंड नॉर्थ ईस्ट है, असम वैली, दार्जिलिंग, तराई रीजन, वेस्ट बंगाल का, यहाँ पर बहुत हाई क्वालिटी टी उपजाई जाती है। नॉर्थ में भी टी कांगड़ा और देहरादून में ग्रो की जाती है, पर इसकी क्वालिटी थोड़ी कम होती है। साउथ के रीजन में भी टी ग्रो की जाती है। इससे आप क्या देख सकते हैं कि ये कैसी क्रॉप है। ये एक ऐसी क्रॉप है, इसको ठंडा तापमान चाहिए, ठीक है, और ठंडा तापमान चाहिए मगर इतना भी नहीं कि वो जीरो डिग्री हो जाए, तापमान 20 से 30 डिग्री रहे, ज़्यादा हीट ना हो और ह्यूमिडिटी रहे, थोड़ा फॉग रहे, ताकि इसके पत्ते खिल सकें। ऐसा तापमान इनको तीन जगह लगता है, वेस्टर्न घाट्स पे या ऊपर के पहाड़ी एरियाज में या नॉर्थ ईस्ट में जहाँ ग्रो की जाती है, वेस्ट बंगाल के साइड के एरिया में। तो टी जो है वो शेड लविंग प्लांट है, मतलब इसको गर्म और मॉइस्ट फ्री क्लाइमेट चाहिए, ज़्यादा धुंध नहीं होनी चाहिए, तापमान साफ रहना चाहिए। किसी भी चाय के बगान में अगर आप जाएंगे तो आप देखेंगे कि वो काफ़ी ज़्यादा लेबर वहाँ काम करते हैं पत्ते तोड़ने के लिए, तो वो लेबर इंटेंसिव जॉब है, तो काफ़ी इंप्लॉयमेंट जनरेट होती है। तो ये एक प्लांटेशन क्रॉप है जिसको क्या टेम्परेचर चाहिए, 20 से 30 डिग्री, आसमान खुला चाहिए, लेकिन थोड़ी सी धुंध भी चाहिए होती है सुबह के टाइम में, थोड़ी मॉर्निंग फॉग, ताकि इसके पत्ते बढ़िया तरह से डेवलप कर पाएँ। ये टी एक शेड लविंग प्लांट है, मतलब पहाड़ी के किनारे जहाँ भी आप बगान देखेंगे वहाँ पेड़ लगाए जाते हैं बगान के बीच में लंबे लंबे, ताकि उस इन अगर कोई बगान है अगर तो बगान के साइड में लंबे लंबे पेड़ होंगे ताकि इसको छाया मिल सके। ये एक शेड लविंग प्लांट है। और इसको क्लाइमेट कितना चाहिए, 20 से 30 डिग्री, रेनफॉल कितनी चाहिए, 150 से तीन, तीन सौ सेंटीमीटर। तो क्योंकि एक प्लांटेशन क्रॉप है तो एक ही जगह पे कई सालों तक रहती है। तो इंडिया में लाया कौन पहले ये बताइए मुझे। अब इसको लाए थे पहले ब्रिटिश, इन्होंने इसको यूज़ किया नॉर्थ ईस्ट में। दार्जिलिंग में बहुत हाई क्वालिटी टी होती है, ब्रह्मपुत्र वैली काफ़ी ज़्यादा फेमस है टी कल्टिवेशन की दुनिया भर में। तो ये शेड लिविंग प्लांट है, इसका टेम्परेचर 20 से 30 डिग्री है, रेनफॉल 150 से 300 सेंटीमीटर तक चाहिए। ये तो हो गई बेसिक अंडरस्टैंडिंग। अब समझते हैं टी कितने प्रकार की होती है और कैसे ब्रू की जाती है। Normally white tea, yellow tea, green tea, oolong tea, black tea और पोस्ट फर्मेंटेड टी होती है। हम जिस टी का इस्तेमाल करते हैं या तो वो ब्लैक होती है नॉर्मली या पोस्ट फर्मेंटेड होती है। इस टी को आप पानी में उबालते हैं, जैसे नॉर्मली हम ये टी यूज़ करते हैं पोस्ट फर्मेंटेड, तो आप कम क्वालिटी की टी से भी अच्छा आउटपुट ले सकते हो क्योंकि पानी में उबाला जाता है। ग्रीन टी सीधा डिप की जाती है, इसलिए ज़्यादा हायर क्वालिटी टी की रिक्वायरमेंट होती है। इस टी को जब प्रोसेस किया जाता है ज़्यादा, तब ये पोस्ट फर्मेंटेड टी बनती है। लेकिन पत्ते एक ही होते हैं, एक ही से आप तरह तरह के प्रोसेसिंग करके अलग अलग प्रकार की टी बनाए, बनाते हैं। इंडियन टी कल्टीवेशन अब एक समस्या से गुजर रही है क्योंकि इंडिया के जो बुशेस हैं टी के वो बहुत पुराने हैं, ठीक है, और क्योंकि बहुत पुराने हैं तो उनका प्रोडक्शन घटता जा रहा है। अब गवर्नमेंट ने वहाँ पर बहुत दिनों से कोई ऐसा पैकेज नहीं दिया उनको ग्रोथ के लिए। हाल ही में कुछ पैकेज अनाउंस हुए थे पर वो भी उतने अच्छे नहीं थे। तो टी इकोनॉमी इंडिया की कोलैप्स कर सकती है और श्रीलंका जैसे देश भी इंडिया से आगे निकल सकते हैं अगर उसे फोकस नहीं किया गया तो। तो ये कितने एरियाज में होती है, एलिवेशन क्या चाहिए, 600 से लेकर 1800 मीटर तक अबव, अबव सी लेवल। तो इसलिए आप इसको ऑब्वियसली नॉर्थ इंडिया का प्लेन में या साउथ इंडिया के नॉर्मली पठार के रीजन में आप इसको ग्रो नहीं कर सकते। इंडिया सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है टी प्लांटेशन में। इंडिया ने और एक्सप्लेन किया इसको आंध्र प्रदेश से लेके कोशिश किया कि ये मणिपुर मिजोरम में भी जाए, लेकिन वहाँ जाने से पहले इंडिया को ज़रूरत है कि जो उनका मेन कोर रीजन है असम ब्रह्मपुत्र वैली, वहाँ पर ज़्यादा प्रोडक्शन बढ़ाया जाए। इन ब्रह्मपुत्र वैली में सदिया से लेके गोलापारा का रीजन इंडिया का मेन टी प्रोड्यूसिंग बेल्ट है, जहाँ पर इंडिया का चौवालीस फीसदी टी का उत्पादन होता है। वेस्ट बंगाल लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। वेस्ट बंगाल क्यों लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है? क्योंकि मैक्सिमम टी जो है वो इसके दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट और जलपाईगुड़ी डिस्ट्रिक्ट से होती है और कूच बिहार से, जो कि चिकन नेक का हिस्सा बनती है। असम की टी बेल्ट, असम की टी बेल्ट और बंगाल की टी बेल्ट आसपास मिलती है क्योंकि वो चिकन नेक के आसपास है। आप इंडिया के नक्शे में देखेंगे तो आपको पता होना चाहिए चिकन नेक क्यों इंपॉर्टेंट है और कहाँ पर स्थित है, तो आप इसको सर्च करें अगर आपको नहीं पता। टी प्रोडक्शन के लिए दार्जिलिंग मैंने आपको पहले बताया हाई क्वालिटी टी रिक्वायर करती है, बहुत वैल्यूड है। इसको भी एनुअल रेनफॉल 300 सेंटीमीटर का चाहिए होता है, मॉडरेट टेम्परेचर चाहिए होता है, और क्योंकि यहाँ की मिट्टी जो है वो पोटैश और फॉस्फोरस से पहले बहुत रिच है, तो यील्ड कम होती है लेकिन काफ़ी हाई क्वालिटी टी कल्टीवेट होती है यहाँ पर। और बाकी एरियाज जहाँ इसे एक्सपेंड किया था, नीलगिरीज, कार्डोमम हिल्स, केरला में या कर्नाटका में, जहाँ पर नाइन डिग्री से फोर्टीन डिग्री नॉर्थ लेटीट्यूड पर। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हिल्स है, टेम्परेचर सही है और आपको क्वालिटी मिल सकती है उतनी। उसी तरह कांगड़ा वैली में हमने ग्रीन टी पे प्रोडक्शन पे फोकस किया हुआ है, हिमाचल में से फोकस किया जा रहा है, नागपुर रीजन में भी फोकस किया जा रहा है। लेकिन ज़रूरी है कि इंडिया इस पर रिसर्च करे उन बुशेस पे जो कि इंडिया के एरियाज़ को सफिशिएंटली वहाँ पे ग्रो कर पाए। इंडिया ने कभी इस पर ज़्यादा रिसर्च नहीं किया, इसके से इंडिया में काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है अभी तक इस क्रॉप के प्रोडक्शन पर, और हम पिछड़ते जा रहे हैं। इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है और second largest second largest exporter बन जाता है इंडिया नॉर्मली टी में, क्योंकि चाइना का कंजम्पशन इतना ज़्यादा है कि प्रोड्यूस करने के बाद भी अक्सर वो पीछे रह जाते हैं। नाइन्टी परसेंट इंडिया की टी बुशेस जो है, मैंने आपको पहले बताया, चालीस से पचास साल की रेंज में है और अब हाई यील्ड नहीं दे पाते। तो ज़रूरत है प्रोडक्शन बढ़ाने की, यील्ड बढ़ाने की। तो हमने टी को कवर कर लिया। आपको टी के बारे में क्या क्या पता चला, क्या टेम्परेचर चाहिए इसका, क्या रेनफॉल हो, क्या रेन, कितना रेनफॉल चाहिए, किस एलिवेशन पे ग्रो की जाती है, कौन कौन से रीजन मेन है, कहाँ पर इसका ग्रोथ सबसे ज़्यादा है, यील्ड सबसे अच्छी कहाँ मिलती है और क्या समस्याएं हैं। तो ये हमने टी कवर किया अभी। तो चलिए अब रिवाइज करते हैं जो हमने आज किया। मैंने आपसे कॉटन के बारे में पढ़ा बताया है। मुझे बताइए कॉटन को क्या टेम्परेचर चाहिए, कितना आपको याद है, कॉटन की ग्रोथ के लिए कौन से रीजन अच्छे हैं, कॉटन के साथ क्या समस्याएं रही हैं, बीटी कॉटन क्या है, एच टी बी टी कॉटन क्या है, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स क्या है, कॉटन किस रीजन में ग्रो करता है, जूट को लेकर मुझे बताइए जूट को की प्रोसेसिंग का प्रोसीजर क्या है, कैसे उसको बनाया जाता है, टोबैको की क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या टेम्परेचर चाहिए था, कितना रेनफॉल चाहिए था, कहाँ प्रोड्यूस होता है ये और कहाँ होना चाहिए, टी को प्रोड्यूसिंग एरियाज कौन कौन से हैं, टेम्परेचर कितना चाहिए। ये सारी चीज़ें आपको अभी याद होनी चाहिए क्योंकि हमें जस्ट अभी पहले पढ़ा है। मैं इसको रिपीट तो कर सकता हूँ बट मैं आपके लिए सोच छोड़ रहा हूँ कि आप रिवाइंड करें और याद करें इसको, या फिर कोशिश करें याद करने की। और मैं एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़े जाता हूँ कि how cash crop production and distribution can enhance Indian rural sector, what are major flaws at present. India का जो कैश क्रॉप प्रोडक्शन है और जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसे इंडियन रूरल सेक्टर को बढ़ा सकता है, हमारी कृषि अर्थव्यवस्था इससे कैसे बढ़ सकती है कैश क्रॉप के उत्पादन से, और अभी जो सिस्टम है उसमें क्या क्या समस्याएं हैं, इन सब के बारे में आप मुझे बताइए। तो ये था आज का लेक्चर, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.